ऑस्ट्रेलिया में खालिस्तानी समर्थकों की गुंडागर्दी बढ़ती जा रही है। खालिस्तानी समर्थकों की गुंडागर्दी का एक वीडियो सोशल मीडिया पर सामने आया है। इस वीडियो में खालिस्तानी समर्थक भारतीय छात्रों को पीटते दिख रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक खालिस्तानी समर्थकों ने भारतीय छात्रों पर उस वक्त हमला किया जब वे तिरंगा लेकर खालिस्तानी गतिविधियों के विरोध में प्रदर्शन कर रहे थे। ये पूरी घटना मेलबर्न के फेडरेशन स्क्वायर की है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक हमले में पाँच लोग घायल हुए हैं। एक युवक को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बता दें कि पिछले कुछ दिनों से ऑस्ट्रेलिया में खालिस्तानी घटनाएँ काफी ज्यादा देखने को मिल रही हैं। हाल में खालिस्तानी समर्थकों ने कई बार हिंदू मंदिरों पर भी हमले किए हैं। 17 जनवरी को मेलबर्न के स्वामी नारायण मंदिर पर हमला किया गया था। मंदिर की दीवारों पर खालिस्तान के समर्थन में नारे भी लिखे गए थे। राहुल गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा का आज 30 जनवरी सोमवार को समापन हो गया। तमिलनाडु के कन्याकुमारी से शुरू हुई यात्रा 145 दिनों में 12 राज्यों और दो केंद्र शासित प्रदेशों से गुजरते हुए करीब 4080 किलोमीटर की दूरी तय कर जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर पहुँची थी, जहाँ राहुल गांधी ने रविवार को ऐतिहासिक लाल चौक जाकर तिरंगा फहराया और कहा कि भारत से किया गया वादा पूरा हो गया है। उन्होंने यात्रा को अपने जीवन का सबसे गहरा और सुंदर अनुभव बताया। सोमवार को श्रीनगर में जमकर बर्फबारी हुई। इस दौरान दिलचस्प नजारा भी देखने को मिला। राहुल गांधी अपनी बहन प्रियंका गांधी के साथ बर्फ में खेलते नजर आए। इस दौरान प्रियंका गांधी ने भी बर्फबारी का लुत्फ उठाया। राहुल गांधी ने यात्रा को लेकर कहा कि मैं लाखों लोगों से मिला, उनसे बात की, मेरे पास शब्द नहीं है कि मैं इसका अनुभव आपको बता सकूँ। कश्मीर और जम्मू संभाग के ऊँचे पर्वतीय क्षेत्रों में बर्फबारी भी हुई है। मौसम विज्ञान केंद्र श्रीनगर के अनुसार प्रदेश के कई हिस्सों में अगले 24 घंटों के दौरान सामान्य से भारी बारिश या बर्फबारी हो सकती है। जम्मू में रविवार को सुबह से ही मौसम ठंडा रहा। आसमान पर कभी घने बादल तो कभी हल्की धूप रही। देर शाम को झमझमाकर बारिश से तापमान में गिरावट दर्ज हुई। वहीं तापमान की बात करें तो श्रीनगर में दिन का अधिकतम तापमान आठ दशमलव जीरो डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान माइनस दो दशमलव चार डिग्री सेल्सियस दर्ज हुआ। वहीं श्रीनगर में आज सुबह से हो रही बर्फबारी से जहाँ एक ओर ठंड बढ़ी है तो दूसरी ओर सुबह से ही बर्फबारी से नजारा देखने लायक बनता है। बर्फबारी से श्रीनगर डल झील के आसपास भी बर्फ की सफेद सी चादर जम गई है। हिमालय में बसे द्वादश ज्योतिर्लिंगों में अग्रणी ग्यारहवें ज्योतिर्लिंग केदारनाथ धाम में जमकर बर्फबारी हो रही है। केदार नगरी में शाम से रुक रुक कर लगातार बर्फबारी जारी है। केदारनाथ धाम में डेढ़ से दो फीट तक बर्फ जम चुकी है। बाबा के धाम में लगातार हो रही बर्फबारी के कारण धाम में चल रहे सभी प्रकार के पुनर्निर्माण कार्य भी ठप पड़ गए हैं। इसके साथ ही केदारनाथ धाम में रह रहे मजदूरों को भी भारी ठंड का सामना करना पड़ रहा है। वहीं इस बर्फबारी के चलते कुछ मजदूर वापस लौटने लगे हैं। बर्फबारी के बाद केदारपुरी चांदी की तरह सफेद चमक रही है। अब धाम में मार्च अंतिम सप्ताह तक बर्फबारी का दौर इसी प्रकार से चलता रहेगा।
भारत जोड़ो यात्रा के खत्म होने पर श्रीनगर में पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी की मौजूदगी में श्रीनगर में कांग्रेस कार्यालय में राष्ट्रीय ध्वज फहराया गया। इसके बाद श्रीनगर के शेर कश्मीर स्टेडियम में एक रैली का आयोजन किया गया, जिसमें शामिल होने के लिए कांग्रेस ने समान विचार वाले तेईस राजनीतिक दलों को आमंत्रित किया था। भारत जोड़ो यात्रा के अंतिम दिन राहुल की जनसभा शेर कश्मीर स्टेडियम में भारी बर्फबारी के बीच जारी रही। जनसभा में पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती ने कहा कि जम्मू कश्मीर राहुल गांधी का अपना घर है। वहीं राहुल ने कहा कि वह जम्मू कश्मीर में आशा की किरण देख रहे हैं, लेकिन देश उनमें देख रहा है। इस दौरान राहुल ने कहा कि जम्मू कश्मीर के लोगों ने मुझे हैंड ग्रेनेड नहीं, प्यार दिया है। वहीं पूर्व सीएम उमर अब्दुल्ला ने जनसभा में कहा कि यह बहुत ही सफल यात्रा रही, राष्ट्र को इसकी आवश्यकता थी। यह साबित हो गया है कि बड़ी संख्या में ऐसे लोग हैं जो बीजेपी के छोड़कर नई सरकार चाहते हैं। ऑरेंज अलर्ट के बीच हिमाचल प्रदेश में बारिश और बर्फबारी का दौर जारी है। रोहतांग और स्पीति घाटी बर्फ से लकदक हो गई है। शिमला के जाखू में हल्की बर्फबारी हुई है। वहीं कुफरी, खड़ा पत्थर, किन्नौर और कुल्लू घाटी में भी हिमपात हुआ है। राजधानी शिमला सहित प्रदेश के अधिकांश मैदानी क्षेत्रों में रविवार रात से बारिश का दौर जारी है। शिमला के नारकंडा में ताजा हिमपात होने से एनएच पांच पर यातायात ठप हो गया है। वहीं लाहौल घाटी के झोलिंग गांव के समीप जवेन नाला में सोमवार को हिमस्खलन हुआ। हिमस्खलन से चिनाब नदी का बहाव करीब एक घंटे तक रुका रहा। वहीं मनाली स्थित हिम और हिमस्खलन अध्ययन संस्थान ने कुल्लू और लाहौल में हिमखंड और हिमस्खलन की चेतावनी भी जारी की है। जम्मू कश्मीर में लगातार बारिश और बर्फबारी का सिलसिला जारी है। इससे जम्मू जिले समेत प्रदेश के सभी इलाकों में कड़ाके की ठंड है। मौसम विज्ञान केंद्र श्रीनगर के अनुसार प्रदेश के कई हिस्सों में अगले 24 घंटों में तेज बारिश और बर्फबारी की संभावना है। कश्मीर में लगातार बर्फ गिरने के कारण सोमवार को होने वाले सभी पीजी इंजीनियरिंग और अन्य परीक्षाएं स्थगित कर दी गई हैं। कश्मीर विश्वविद्यालय के परीक्षा नियंत्रण ने बताया कि स्थगित परीक्षाओं की नई तारीखों का जल्द घोषित किया जाएगा। वहीं रविवार रात से बारिश होने के कारण जम्मू श्रीनगर हाईवे में कई जगहों पर पत्थर गिरने और भूस्खलन होने के बाद यातायात ठप है। इससे श्रीनगर जाने और आने वाले वाहनों की हाईवे पर लंबी कतारें लगी हैं। श्रीनगर पूरी तरह बर्फ की चादर से ढक गया है। कश्मीर में विभिन्न हिस्सों में ताजा बर्फबारी हो रही है। जम्मू के पटनी टॉप, नत्था टॉप में भी बर्फबारी है। राजौरी, पुंछ और किश्तवाड़ के ऊंचाई वाले इलाकों में सफेद चादर बिछ गई है। उत्तराखंड में पश्चिमी विक्षोभ के एक बार फिर सक्रिय होने से राजधानी दून समेत पहाड़ तक मौसम का मिजाज बिगड़ गया है। राजधानी में जहां जमकर बादल बरसे, वहीं पहाड़ी इलाकों में भी बर्फबारी हुई। इससे एक बार फिर लोग कड़ाके की ठंड से कांप उठे। बद्रीनाथ धाम, हेमकुंड साहिब, फूलों की घाटी, रुद्रनाथ, नंदा घुंघटी, लालमाटी के साथ ही नीति और माया घाटियों में देर रात से बर्फबारी हो रही है। पिछले क्षेत्रों में हल्की बारिश का सिलसिला जारी है। उधर बर्फबारी से गंगोत्री धाम में मंदिर में पूरा ढक चुका है। बर्फबारी के कारण यमुनोत्री हाईवे पर आवाजाही मुश्किल हो गई है। बर्फ को हटाने के लिए जेसीबी जुटी हुई है। वहीं मौसम के बदले मिजाज के चलते उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़, बागेश्वर में कहीं कहीं भारी बारिश और बर्फबारी होगी। इसे लेकर ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया गया है।
हिमाचल प्रदेश में ऑरेंज अलर्ट के बीच बर्फबारी और बारिश का दौर जारी है। रोहतांग और स्पीति घाटी बर्फ से लकदक दिखाई दे रही है। शिमला के जाखू में हल्की बर्फबारी हुई है। वहीं कुफरी, खड़ा पत्थर, कुल्लू घाटी में भी हिमपात हुआ है। पर्यटकों ने कुफरी, नारकंडा और सोलंग नाला में बर्फबारी के बीच खूब मस्ती की। बताते चले कि राजधानी शिमला सहित प्रदेश के अधिकांश मैदानी क्षेत्रों में रविवार रात से बारिश का दौर जारी है। शिमला के नारकंडा में ताजा हिमपात होने के से एन एच पाँच का यातायात पूरी तरह से ठप हो चुका है। प्रदेश में आज भी भारी बारिश और बर्फबारी का ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया गया है। एक फरवरी तक मौसम खराब रहने के आसार हैं। वहीं बारिश और बर्फबारी से लोगों की दुश्वारियां भी बढ़ गई हैं। बर्फबारी के चलते तीन नेशनल हाईवे समेत चार सौ इक्यासी सड़कों पर आवाजाही पूरी तरह से ठप है। लाहौल स्पीति जिले में सबसे ज्यादा एक सौ सतहत्तर सड़कों पर आवाजाही बंद है। चंबा जिले में चौदह, किन्नौर में बहत्तर, कांगड़ा में दो, कुल्लू में एक, मंडी में उन्नीस, सिरमौर में छह और शिमला में एक सौ नब्बे सड़कें पूरी तरह से अवरुद्ध हैं। नीति घाटी के मलारी में हिमखंड टूटने की खबर सामने आई है। अभी तक हिमखंड के टूटने से नुकसान की कोई खबर सामने नहीं आई। भारत चीन सीमा पर हिमखंड टूटने की खबर के बाद आपदा प्रबंधन विभाग अलर्ट बोर्ड पर आ गया है। सोमवार को मलारी नाले में ग्लेशियर टूटने से चारों ओर बर्फ का गुब्बार उठा था। देखते ही देखते यहाँ अफरा तफरी मच गई। मलारी गांव से पहले ही ये हिमखंड टूटा है। मौसम विज्ञान विभाग के वरिष्ठ वैज्ञानिक रोहित थपलियाल ने मौसम के बदले मिजाज के चलते उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़, बागेश्वर में कहीं कहीं भारी बारिश और बर्फबारी की संभावना जताई है। इसे लेकर ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया गया है। रविवार और सोमवार को भारी बारिश और बर्फबारी के साथ ही कहीं कहीं ओलावृष्टि की भी संभावना है। सरकार, शासन और आपदा प्रबंधन को सतर्क करने की हिदायत दी गई है। Video desk, Amar Ujala dot com.
Download करें अमर उजाला ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।